नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका tc Tailor चैनल में। दोस्तों पिछले वीडियो में जैसा कि हमने ये सब कुछ कंप्लीट करा था, ये बांधा था, इसकी रोड बांधी थी, कैम कैम के पेच वगैरह दिखाए थे, ये सब कुछ कंप्लीट करा था। इस वीडियो में हम शटल बांधेंगे। ओके, शटल में सबसे पहले हम क्या करेंगे, तो इसकी चुटकी और सुई सबसे पहले बांधना है और ये पटरी हम हटा देंगे और बूट भी हटा देंगे एक देखने के लिए, ठीक है ना। तो सबसे पहले जो है इसकी पटरी और बूट हटाते हैं। तो यहाँ पर हम बांधते हैं। तो इसकी जो खांच होती है, एक तरफ सुई में खांच बनी होगी ना पूरी, तो वो इधर साइड में रहती है बाहर के लिए। तो इस तरीके से आपको पूरी ऊपर तक बांध देना है। ओके, तो ये हमने बांध दी। पटरी हम थोड़ी देर के लिए खोल देते हैं। ओके, तो इसको हमने हटा दिया। शटल लगाते हैं। तो शटल सिंपल सा जो है इस तरीके से हम लगाएंगे। ये जो एक तरफ देखिए बड़ा वाला हिस्सा होता है, एक तरफ होता है पतला वाला। पतला वाला इस तरीके से रखना है और कटोरी जो है ऐसा करके लगाएंगे तो ये फंसता है। तो इसको बड़े वाले तरफ कर देना है, इसको कटोरी को भी घुमा के, और इधर वाली जगह खाली हो जाती है और उसके बाद ये आराम से आ जाएगा। ओके, और ये कट की आवाज़ आएगी। तो ये देखिए फिट हो गया। पहला काम हमारा ये हो गया। अब दूसरी स्टेप में हमको क्या करना है, ये तो हमने लगा दिया, पर इसमें क्या है कि हमारी कितनी सुई नीचे है कितनी ऊपर है, इसका कोई अभी आइडिया नहीं है। तो अब हम बताएंगे आपको, सबसे पहले अपनी सुई की सलाख सेट करना होगी, उसके बाद आपको सुई की टाइमिंग सेट करना होगी। क्योंकि अगर सुई की टाइमिंग ऐसे ही सेट कर देंगे, पता चले आपकी बाबिन में लड़ने लगी सुई, या फिर जो है धागा ठीक से नहीं उठा रही, या फिर ठीक से काम नहीं कर रही, सिलाई नहीं ठीक से दे रही, तो सारी बहुत सारी प्रॉब्लम आती हैं। तो ऐसे में अब हम आपको क्या करना है, अब इसकी सुई की, क्योंकि हमने सलाख ऐसे ही बांध ली थी, इसमें हमने अभी ये नहीं देखा था कि हमको कितनी ऊपर रखना है कितनी नीचे रखना है। तो अब इसमें ये आएगा, अब मतलब अब हम बांधेंगे सुई के सलाख हमको कितनी नीचे रखनी है कितनी ऊपर रखनी है। अब मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले हम इसको ऊपर करेंगे सुई को, और ये जो है ये ये वाला हिस्सा, मतलब अंदर की जो कटोरी है, इसको हमको ऐसे रखना है, इसके अंदर से सुई हमारी जाना चाहिए। तो ये आ गई।
तो देखिए अब हमारी बिल्कुल हमने को नीचे करना है सुई, ये बिल्कुल नीचे आ गई। ओके, तो ये देखिए हमने बिल्कुल नीचे कर दी। अब इसमें क्या है, अब देखिए देखिए सुई की ये नोक है और इसमें छेद दिख रहा होगा आपको, ठीक है ना। तो ये छेद का जो ऊपर का हिस्सा है, ये वाला, यानी कि ऊपर का हिस्सा, ठीक है, ये वाला जो ऊपर का हिस्सा है ये, तो ये हिस्सा आपको यहाँ पर आना चाहिए, ये किनारी पे है ना। ये वाला जो हिस्सा है, यानी कि धागा डालते हैं तो ऊपर वाला जो हिस्सा है इसका छेद का, तो ये यहाँ पर आना चाहिए। ओके, तो यानी कि ये अभी नीचे है, अगर इसको आप ऐसे ही लगा देंगे, बांध देंगे तो ये सुई जो है नीचे टकराएगी बोबिन केस में, और मतलब बोबिन में टकराती है, बोबिन की डिब्बी में नहीं टकराती, बोबिन में टकराती जाके नीचे। तो अब हमको क्या करना है, इसको ऊपर करना है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से ये पेच सिंपल सा हमको खोलना है, ढीला करना है सिर्फ। ओके, और हम सुई की सलाख को जो है थोड़ा सा ऊपर बढ़ाएंगे। तो देखिए ये चुटकी पकड़ के आप ऊपर कर सकते हैं इसे हल्के हल्के से। तो ये आ गई। अब इतनी ही आपको रखना है, इससे ज़्यादा नीचे नहीं बढ़ाना है सुई। ओके, तो इतनी परफेक्ट है। अब हम वहीं पर आपकी बांध मतलब बांध देते हैं हम अपनी सुई की सलाख। अब ये जो शटल की टाइमिंग मतलब सुई की सलाख की टाइमिंग है, ये बिल्कुल सही है। अब अब इसको आपको ऊपर निकाल लेना है सिंपल सा सुई को, और इस कटोरी को ऐसे करके हटा देना है। अब इसके दो तरीके हैं शटल बांधने के, एक तो नीचे से होता है, एक ऊपर से होता है। तो दोनों तरीके मैं आपको बता दूं। ऊपर से अगर बांधना है तो पहले स्टॉपर बांध लेना है, यानी कि इस कटोरी को रोक लेना होता है, इसी स्टॉपर से इसको रोक लेना होता है। लेकिन नीचे से बांध रहे हैं तो इसको हटाना होता है। तो देखिए शटल की ये वाली जो नोक होती है, ये वाली, एक ये बाहर के लिए होती है, इससे मतलब नहीं है, ये वाली होती है। तो ये वाली जो नोक होती है इसको आपको लाना है। कहाँ पर लाना है अब मैं आपको बताता हूँ। इसको सुई को सबसे पहले नीचे करा बिल्कुल, के बाद ऐसे करके लाए और इसको जब ऊपर ले गए हल्का सा, ओके। अब देखिए ये इसमें लड़ रही है हल्की सी, तो इसको हमको यानी कि शटल को थोड़ा सा नीचे और बढ़ाना है। तो कैसे बढ़ाएंगे, ये जो बुश दिख रहा है इसको हमको थोड़ा सा इधर साइड में खसका देना, तो शटल हमारा थोड़ा सा पीछे हो जाएगा। तो ये वाला जो है इसको हम खोलते हैं स्टॉपर को और इसको पेचकस लगाएंगे और हथौड़ी से ठोक देंगे।
तो ये पीछे हो गया काफ़ी। अब बाद में हम इसको जहाँ पर आएगा इसको हम बढ़ा देंगे इधर साइड में। अभी इस, अभी के लिए इसको छोड़ देते हैं। तो देखिए इस तरीके से अब हम लाए हैं। अब ये इसकी जो नोक है ये और इसका ऊपर वाला जो हिस्सा है, तो यहाँ पर इसकी शटल की नोक आना चाहिए, तभी ये धागा उठाएगी। तो इसको हम जब ऊपर करेंगे हल्का सा, ये ऊपर के लिए जा रही, देखिए इस तरीके से शटल की नोक इतनी बाहर निकली रहे और इस तरीके से तो इसको ऐसा करके रखेंगे, ठीक है ना। और यहाँ पर पेंच लगा लेते हैं। ये पेंच हल्के से टाइट कर लिया। अब हम सब पेंच टाइट कर लेंगे ऐसे ही। तो ये काम हमारा हो गया। अब बचा हमारा स्टॉपर। अब हम लगाते हैं स्टॉपर। तो देखिए ये जो शटल की मतलब कटोरी है ये वाली, तो ये वाला जो मतलब इसमें हल्का सा कट है, पूरा नहीं अलग है, इसमें देखिए अलग है बिल्कुल। तो इसमें अलग है, इसमें खूंटी हमारी लगेगी, समझ गए ना। इसमें नहीं लगाना, इसमें बोबिन लगती है, बोबिन डिब्बी, ये उसके लिए होता है। तो इसको आपको ऊपर करना है, इसको यहाँ पर लाना सेंटर पे, क्योंकि इसके अंदर से हमारी सुई निकलेगी। ये जो खांच है जैसे कि हमने दिखाया था, क्योंकि ये वाला जो हिस्सा है इसके अंदर से हमारी सुई निकलती है। इसके अंदर कोई ऐसा आइडिया है नहीं, अगर आप इधर साइड में करेंगे तो ये बंधेगा नहीं, तो इधर साइड से ही आपको ऐसे करके इसके अंदर सुई निकलती है, यहाँ पर रखना है इसको इस तरीके से। तो ये थोड़ा सा दबाना पड़ता है, तो ये फिट हो गया। अब हम क्या करेंगे, अब हम पेंच लगाएंगे इसमें। तो देखिए ये स्टॉपर जो है ये इसके अंदर फिट रहना चाहिए, ये यानी कि फंसा होना चाहिए। अगर ये निकल गया बाहर इस तरीके से तो कोई फ़ायदा नहीं है। तो इसके लिए जो है ये इसको फिट रहना, मतलब इसके अंदर फिट होना चाहिए। अभी पेंच है ना, बाद में ले आएंगे एक दो दिन में, जब हम मार्केट जाएंगे कल तो लाएंगे। जब तक के लिए हमने इसके अंदर धागा लपेट दिया और बांध देंगे। तो देखिए सुई हमारी बिल्कुल उधर जा रही है, ये बीच में आना चाहिए। तो क्या है हमारा स्टॉपर थोड़ा उधर के लिए भागेगा, मतलब इधर के लिए भागेगा। ओके, तो थोड़ा सा हम इधर करेंगे तो ये जो स्टॉपर करेंगे तो ये भी हमारा जो है कटोरी है ये भी उधर हो जाएगी। ओके, तो इतना काम पहले कर लेते हैं, फिर शटल की टाइमिंग बांधते हैं, क्योंकि बिल्कुल किनारे पे होगा ना तो ये सुई टूटने का डर रहता है इससे।
तो यहाँ पर जो है पेंच लगा है, तो मेरा तो पेंच ख़राब है, हम तो इसको ऐसे ऐसे ही बढ़ा सकते हैं। तो ये देखिए बढ़ गया। तो देखिए अब ये बिल्कुल सही है, ओके। तो देखिए सुई के जो ऊपर का हिस्सा है ये वाला, ये जो है ये वाली जो इसकी नोक है, ये वाली जो नोक है, तो ये आएगी ऊपर। तो देखिए ऊपर है लेकिन थोड़ी सी ज़्यादा ऊपर है। तो हम क्या करेंगे, तो ऊपर से ही आपको इस तरीके से भी मिला सकते हैं। तो नीचे से बांधो, कभी कभार ऐसा होता है ठीक से नहीं दिखता है, तो ये थोड़ा सा नहीं बंध पाता है। तो इनको सिर्फ लूज करना है पेंचों को, और कुछ नहीं, और वैसे ही लाना है। फिर आपकी ये चीज़ इसको इसको ऊपर करें, ये देखिए ये बिल्कुल सही अब आ गई, ओके। इतनी ही बाहर निकालना है, ऐसे ही बांधना है। तो अब हम पेंच लगा देते हैं, टाइट कर देते हैं, और ये टाइमिंग हमारी बिल्कुल सही फिट हो गई। तो बाकी हम पेंच अब टाइट कर लेते हैं। अब समझ लीजिए हमारा काम हो गया इतना बस। तो शटल तो हमने बांध दिया है, अब हम इसको लगा लेते हैं। तो ये रहा बूट इसका, ये रही पटरी। तो देखिए या ये जो है, तो देखिए हमने मशीन बांध दी पूरी। अब इसको चला के ट्रायल के लिए मैं हाथ से चला के आपको दिखाऊंगा अभी, और इसको पावदान पे रख के हम बाद में चलाएंगे, क्योंकि स्टॉपर जो है उसको हम चेंज करेंगे दुकान से ला के, और उसके बाद जो है मतलब स्टॉपर जो था उसको चेंज करेंगे, फिर हम पावदान पे रखेंगे और फिर हम चलाएंगे। इसमें मोटर लगाएंगे, मोटर से चलाएंगे, जिससे जो है ये पता चल जाएगा कि मोटर से अच्छी चल रही है या नहीं चल रही है। साथ में ये भी है क्योंकि पूरी मशीन खोल के बांधो तो थोड़ी सी भारी हो जाती है, तो क्या होता है उससे थोड़ी सी हमारी फ्री हो जाएगी मशीन, तो ये भी काम है। तो जब तक के लिए मैं हाथ से चला के आपको दिखा दूंगा, ओके।
तो नेक्स्ट वीडियो में हम पावदान पे रख के चलाएंगे, तब तक के लिए धागा चढ़ा के हम हाथ से चलाते हैं। ओके, तो अब हम इसका धागा उठाते हैं। तो देखिए वही मशीन है, तो धागा उठा लिया तो समझो पहला काम तो हमारा हो गया। तो देखिए शटल से धागा उठा लिया। ओके, बूट भी देखिए इसका हिल रहा है, है ना, तो ये भी हम चेंज कर देंगे, लेकिन का बूट हिल रहा है कोई दिक्कत नहीं, काम चल जाएगा उससे। तो इसमें तेल पड़ा हुआ है, देखिए तेल निकल रहा है। तो हाथ से सिर्फ इतनी चला पाएंगे, ज़्यादा चला नहीं पाएंगे। तो देखिए हाथ से इस तरीके से ये आई है सिलाई, तो यानी कि ठीक है। तो देखिए इस तरीके से बिल्कुल सही चल रही है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। हाँ अभी एक चीज़ और बाकी रह गई है, हमने इसको बुश को जो है थोड़ा सा इधर करा था तो ये बिल्कुल फिट बैठा था। अगर ये थोड़ा सा इधर होता तो हम इस तरह से इसको थोड़ा सा इसमें बिल्कुल बराबर कर देते हैं, पर ये बिल्कुल बराबर है, ये है ढीला, तो इसको हम टाइट कर देंगे। तो इस तरीके से आप दोस्तों इसको बना सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर करें। इसकी पूरी सीरीज देखने के लिए चैनल पे जाके आप देख सकते हैं। तो ऊपर आई बटन में भी वीडियो मतलब प्लेलिस्ट पूरी इसकी मिल जाएगी। और पिछला पैड नहीं देखा तो ज़रूर देखिएगा। और इस तरीके से जब आप पुर्जे बांधें तो हिला के देख लें, इनमें प्ले नहीं होना चाहिए। बहुत ज़्यादा टाइट कर देंगे तो ये जाम हो जाएंगे, तो लेकिन प्ले नहीं होना चाहिए। और इस तरीके से इस तरीके से आप हिला के इसको देख लें। ओके, जरूर प्रेस कर लें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।